दोस्तों, अगर आपको झट से बहुत कुछ सीखना है तो TRS clips हिंदी के चैनल पे आपका स्वागत है। बेसिकली जॉब मार्केट के अंदर entrepreneurship कर रहे हो, कोई भी entrepreneur हमेशा पाँच साल दस साल के टाइम पीरियड को लेकर सोचता है क्या होने वाला है ट्वेंटी ट्वेंटीज में और ट्वेंटी थर्टीज में।
जी। हम्म।
क्या आपने कभी ट्वेंटी थर्टीज के बारे में सोचा है?
डेफिनेटली।
तो बताइए।
सो ChatGPT के बारे में बात करते हैं, कैसे ये पहले शॉर्ट टर्म में मेरे हिसाब से इम्पैक्ट आएगा।
हम्म।
तो शॉर्ट टर्म में अगर मैं आपको बताऊं तो ChatGPT का इम्पैक्ट आएगा in terms of efficiency, in terms of कि पहले आपको मान लो एक काम करने में आठ घंटे लगते थे, अब उसमें चार घंटे लगेंगे। आज की डेट में अगर आप करोगे तो आपके एम्प्लॉयर्स आपसे नहीं मांगेंगे, बोले अच्छा आपने करा बहुत बढ़िया, आपने चार घंटे में किया।
हम्म।
आठ दस बारह महीने बाद एम्प्लॉयर डिमांड करेंगे कि भाई चार घंटे का काम है, तुम आठ घंटे क्यों ले रहे हो।
हम्म।
आज की डेट में एम्प्लॉयर्स स्टिल नहीं उसको इतना इन्फोर्स कर रहे, मैनेजर लेवल पे वो आपको बोल देंगे, बट कंपनी पॉलिसी लेवल्स पे ChatGPT का क्या इंपैक्ट है एफिशिएंसी पे एक normal day to day worker की लाइफ में, वो अभी नहीं आ रहा। तो वो मुझे लगता है शॉर्ट टर्म में आठ से बारह महीने के अंदर सब मेजर कंपनीज पॉलिसी लेवल पे चेंजेस लाएंगी, जहां पे आइदर they will talk कि आप गिग इकोनॉमी में जाओ, कि अगर आपका काम ही चार घंटे का है तो आप भाई फ्रीलांसिंग करो, मेरे लिए मेरे लिए फुल टाइम की जरूरत नहीं है।
अगले एक साल में
एक से डेढ़ साल में मैक्सिमम।
पॉज और इसे एक एग्जाम्पल के थ्रू ब्रेक डाउन कीजिए।
हम्म
से कोई बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी है, ट्रेडिशनल सॉफ्टवेयर कंपनी, जहां हर किसी को उसी कंपनी में जॉब चाहिए, उस कंपनी के सिनेरियो को लेकर थोड़ा सा ब्रेक डाउन कीजिए इस थॉट को।
हम्म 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 जी, तो मान लो एक business एनालिस्ट सुना होगा आपने, एक नौकरी है business एनालिस्ट, बेसिकली जो business का एनालिसिस करता है यूजिंग डेटा।
हम्म।
नाउ एक business एनालिस्ट जो था उसका काम होता था कि पहले business के डेटा को गैदर करे, गैदर करके देखे कि वो सही डेटा है, सही डेटा देखने के बाद उससे पैटर्न्स आइडेंटिफाई करे और फिर business से जोड़े कि business क्या डिसीजन ले सकते हैं उन पैटर्न पे। नाउ अब क्या हो गया है कि after chat GPT, auto GPT, नए नए प्लगइन्स जो आ रहे हैं, ये सब प्रोसेस जो है, जो क्लेरिकल प्रोसेस था करने वाला, उसके अंदर अब काफी हद तक ऑटोमेशन आ रही है, धीरे धीरे आ रही है, बेटर होती आ रही है ऑटोमेशन।
ओके।
मतलब कि मान लो पहले जो मुझे खुद काम फिजिकली ड्रैग एंड ड्रॉप करना पड़ता था, मुझे खुद कोड लिखना पड़ता था, मुझे खुद टेबल्स बनानी पड़ती थी, पाई चार्ट्स बनाने पड़ते थे, विजुअलाइज करना पड़ता था, अब वो एक बटन दबा के, एक प्लगइन डाल के, एक बॉट ट्रेन करके मैं कर सकता हूँ।
हम्म। ओके।
बट डिफरेंस अब भी ये है कि business की क्या इंटरप्रिटेशन है वो बड़ी सब्जेक्टिव चीज है।
हम्म।
मैं इस एक सिर्फ एक छोटी सी जॉब की बात कर रहा हूँ, तो अभी भी उस इंडिविजुअल का बहुत ज्यादा काम है कि वो कैसे एनालाइज करे।
श्योर।
तो कंपनी जो है पहले लेट से अगर दिन के अंदर कोई एक business एनालिस्ट दो डिपार्टमेंट्स को एनालाइज करता था मान लो, अब कंपनी बोलेगी यार दो तुम्हें पहले एवरेज पांच घंटे लगते थे करने में, अब तो तुम्हें डेढ़ घंटा लगेगा।
तो भाई तुम वाई आर यू जस्ट, तुम दो ही क्यों कर रहे हो, पांच करो, चार करो। सो, एक तो यहां पुश आएगा कि लोग आपसे ज्यादा एफिशिएंसी मानेंगे।
हम्म।
पैरेलली क्या होगा कि जो एग्जिस्टिंग कंपनियां हैं जहां पे बहुत लोग हैं, वो थोड़े लोग काटने शुरू कर देंगे, या तो काम बढ़ाएंगे बहुत ज्यादा या थोड़े लोग काटेंगे, दोनों, दोनों भी हो सकता है, दोनों पॉसिबिलिटीज है, बिकॉज एफिशिएंसी बढ़ रही है।
हम्म। हम्म, या दोनों। हम्म।
तो शॉर्ट टर्म में जिस तरीके से मैं देखता हूँ कि हर इंडिविजुअल को एम्ब्रेस करना चाहिए। आज आपकी कंपनी नहीं बोल रही, आज आपको इन्फ्लुएंसर्स बोल रहे हैं, आज आपको यूट्यूब पर दिख रहा है, बट आने वाले टाइम में आठ बारह पंद्रह महीने के अंदर पॉलिसी लेवल पे चेंज आएगा। ऐसा नहीं दुनिया बदलने वाली है, इ-, इतना भी चेंज नहीं आने वाला।
पर ये पॉलिसी बूढ़े लोग बना रहे हैं कंपनीज में बैठकर।
हम्म बूढ़े लोग भी पैसे, पैसा उनकी मोटिवेशन क्या है, जो पॉलिसी बना रहे हैं, बोर्ड मेंबर बनाते हैं पॉलिसी, वो किसको आंसरेबल होते हैं? स्टेक होल्डर्स को, शेयर होल्डर्स को। और शेयर होल्डर्स बोलते हैं भाई प्रॉफिट बढ़ाओ अपना।
हम्म।
प्रॉफिट कैसे बढ़ेगा कि जो आपका इनपुट कॉस्ट लग रहा है, जो आपका खर्चा हो रहा है रेवेन्यू जनरेट करने का, वो कम हो।
हम्म।
और खर्चा सबसे ज्यादा कहाँ लगता है? लोगों में, जो आपके एम्प्लॉयज होते हैं।
हम्म।
तो वो तो वो है ना पीएनएल, जो प्रॉफिट एंड लॉस होता है आपका, ये सब लोग उससे मोटिवेटेड है। तो जैसा आपने बोला, बिकॉज ज्यादा यंग लोग नहीं चला रहे, अगर ज्यादा यंग लोग चला रहे होते अभी हो जाता,
<laughs> नाइस नाइस।
लाइक स्टार्टअप्स में अभी होने लग गया है, you will see that.
एक मिनट, हाँ, सारे स्लो बूढ़े लोगों के लिए शांति,
<laughs>
बताते रहिए।
सो शॉर्ट टर्म में जिस तरीके से मैंने आपको बताया कि हर इंडिविजुअल को <laughs> यूज करना पड़ेगा, बिकॉज आपकी कंपनी आपसे डिमांड करना शुरू कर देगी।
हम्म।
लॉन्ग टर्म में जो जिस तरीके से मैं देखता हूँ, नौकरियों का स्ट्रक्चर ही बदल जाएगा, जिस तरीके से नौकरियां हैं। नाउ क्या इसके अंदर बहुत सारी नौकरियां कट होंगी? जैसा जैसे हमारे business ज्यादा कॉम्प्लेक्स होते हैं, नई नौकरियां बनती हैं, तो कॉम्प्लेक्सिटी business की बढ़ेगी और नई किस्म की नौकरियां बनेंगी। ना वो नई किस्म की नौकरियां क्या बनेंगी, अभी आपको जो भी बोल रहा है उसको खुद नहीं पता, ये हमें नहीं पता, बिकॉज इसमें रेगुलेशन जो गवर्नमेंट्स हैं आपकी, वो क्या करती हैं, हम सब लोग उसकी वेट कर रहे हैं।
हम्म।
एक साइड ऑफ थॉट ये है कि गवर्नमेंट बोलेगी कि भाई सोशल अनरेस्ट हो जाएगा, मारामारी हो जाएगी, सब लोगों की नौकरियां चली जाएंगी, तो वो कुछ करते हैं, दे डू रेगुलेशन की वो जो चिप मेकर्स हैं, जो जीपीयूज बनाते हैं, लाइक एनवीडिया या समवन, वो उन्हीं को बैन कर देते हैं, उन्हीं पे रेगुलेशन डाल देते हैं। सो जैसे मैंने आपको बताया, लॉन्ग टर्म के अंदर काफ़ी कुछ बदलाव आएंगे। अ, इसमें अब व्हाट जॉब मार्केट में क्या बदलने वाला है, ये चीज़ कोई बता नहीं सकता आपको, बिकॉज ये किसी के कंट्रोल में नहीं है। बहुत सारे छोटे-छोटे वेरिएबल्स गवर्न कर रहे हैं, बट कुछ सिनेरियोज मैं आपको बता सकता हूँ जो मैंने पढ़े हैं। एक सिनेरियो ये है कि रेगुलेशन किक इन कर जाती है, गवर्नमेंट को डर लगता है कि यार सोशल अनरेस्ट हो जाएगा, और सोशल अनरेस्ट हो जाएगा तो जो मेरी वोट देने वाली पॉपुलेशन है, जो जनता मुझे वोट देगी, यही मुझे वोट नहीं देगी कि हमारी नौकरियां चली गई।
हम्म।
तो उसके अंदर व्हाट दे डू इज वो रेगुलेशन लाते हैं। रेगुलेशन कैसे ला सकते हैं कि जो जीपीयूज हैं, जो प्रोसेसर्स हैं, जिसके ऊपर ये सारी technology चल रही है, एनवीडिया जो ये एएमडी जो ये कंपनियां कर रही हैं, इन्हीं पे जाके रेगुलेशन लगा देते हैं कि आप नई चिप्स बना ही नहीं सकते, बनाओगे तो गवर्नमेंट से परमिशन लेके देनी है।
हम्म। हम्म।
ये एक तरीका है कि chatgpt ऐसी टेक्नोलॉजीज को कंट्रोल किया जाए।
दूसरा तरीका इसमें हो सकता है कि जैसा हमने बताया हम कैपिटलिस्ट वर्ल्ड में हैं, सबको प्रॉफिट ज़्यादा कमाना है, कई नौकरियां कटने लग जाती हैं, बट फिर अलग तरीके की नौकरियां इमर्ज करती हैं जो जैसा थोड़ा मेंटल हेल्थ के अराउंड, एथिक्स के अराउंड। अभी क्या है business में एथिक्स, मेंटल हेल्थ ना देखा नहीं जाता, हम बातें करते हैं कुछ भी देखा नहीं जाता। एट एनी कंपनी लेवल वो एक, एक डिपार्टमेंट होगा, दो चार लोग होंगे, बट वो पूरे प्रोसेस का पार्ट नहीं है।
हम्म।
And that is to do with sustainability also, ESG, environment, sustainability, all of that, वो ग्रीन एनर्जी, सब कुछ वो अभी बहुत बोलने वाली टर्म में है।
hmm. हम्म।
अच्छा लगता है कॉन्फ्रेंसेस में जाके, डावोस में जाके बात करना इस बारे में, बट रियलिटी है कि हम प्रॉफिट से गवर्न होते हैं।
हम्म।
आने वाले टाइम में बिकॉज कंपनीज के पास स्कोप ऑफ प्रॉफिट ज्यादा होगा तो गवर्नमेंट्स रेगुलेशन ही ज्यादा स्ट्रिक्ट हो जाएंगी कि भाई आपको और चीजें भी देखनी है, आपके सिर्फ शेयर होल्डर्स इंपॉर्टेंट नहीं है, जो आपके स्टेक होल्डर्स हैं, जो आपके business के अराउंड के और लोग हैं, उनके अराउंड भी आपको सोल्यूशंस बनाने हैं, तो ज्यादा लोग लेंगे।
हम्म।
तो मेरे हिसाब से गवर्नमेंट क्या डिसीजन लेती है ये गवर्न करने वाला है। बट एक चीज कंफर्म्ड है कि chatgpt, जनरेटिव AI, ये कंप्यूटर का नेक्स्ट लेवल है, ये जमाना बदलने वाले हैं, बट गवर्नमेंट्स बहुत बड़ा रोल प्ले करेंगी इसमें।
ओके, जब मैं कोई भी Podcast कर रहा होता हूँ मेरे दिमाग में क्वेश्चंस टपकते हैं, मुझे पता नहीं कहाँ से, पर मुझे पता रहता है कि क्या पूछना है अब, ठीक है।
जी हाँ, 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 राइट,
अब तीन चार क्वेश्चंस मेरे दिमाग में फ्लैश हो रहे हैं।
अच्छा,
पहला सवाल ऑब्वियसली गवर्नमेंट ओरिएंटेड सवाल है, क्योंकि हाल ही में मैंने कैबिनेट मिनिस्टर्स के साथ इंटरव्यूज किए TRS इंग्लिश के लिए, ठीक है।
हम्म, या, हम्म, जी,
बहुत कुछ सीखा वहां से कि वो लोग किस नजरिए से सोच रहे हैं, एंड ये मैं खुल के कह रहा हूँ। दूसरा फैक्टर, मैं क्रिकेट का एग्जाम्पल फिर से लूंगा।
हम्म,
जब टी ट्वेंटीज इंट्रोड्यूस हो रहे थे दुनिया में, आप शायद छः या सात साल के थे, ठीक है।
हाँ, दो हज़ार छह सात में हुए थे, राइट,
हाँ, आ, मुझे याद है वो माहौल का क्या था तब। टी ट्वेंटीज पर जब एनालिसिस होती थी किसी को कुछ पता नहीं था कि क्या होने वाला है इस फॉर्मेट में, and over time T twenty evolved by itself, ठीक है।
हाँ, राइट,
आ, जैसे कि हर किसी को लगा कि स्पिन बॉलिंग अब खत्म होने वाली है, स्पिनर्स होने ही नहीं वाले, और आज राशिद खान एग्जिस्ट करते हैं, यूजी चहल एग्जिस्ट करते हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा।
हम्म, हम्म, राइट,
तो बहुत रैंडमनेस डेफिनेटली स्टार्ट होने वाली है, बट कुछ प्रिडिक्टेबल पॉइंट्स होते हैं।
जी,
जैसे कि हर किसी को पता था कि ओपनिंग बैट्समैन बहुत अच्छे से परफॉर्म करेंगे, जो बैट्समैन अग्रेसिव खेलते हैं उनकी परफॉर्मेंस टी ट्वेंटीज में भी अच्छी होगी, गौतम गंभीर, सहवाग एटसेट्रा, ठीक है।
जी, जी, जी,
उसी हिसाब से according to me the only predictable factor is human factors.
हम्म, हम्म,
जैसे फोर सीज का एक कॉन्सेप्ट होता है, अगर आपने फोर सीज में किसी भी इंसान को ट्रेनिंग दे दी तो इट्स लाइकली कि उनका जॉब सेफ रहेगा।
हम्म, हम्म, हम्म,
एक कॉन्ट्रोवर्शियल मेरा खुद का ओपिनियन, ये बहुत एक्सपीरियंस बेस्ड ओपिनियन है जो मैंने ऑब्जर्व किया, and I might be entirely wrong, ठीक है।
जी, हम्म, हम्म,
I would like to hear a GenZ perspective also.
Sure,
ये मैं जनरलाइज तरीके से नहीं कह रहा हूँ, आई जनरली फील कि जब कोई एमबीए कॉलेज से ग्रेजुएट होता है, उनकी क्रिएटिविटी हल्के से थोड़ी सी लिमिट हो जाती है, क्योंकि एमबीए कॉलेजेस में जितना मैंने ऑब्जर्व किया, एटलीस्ट जो मार्केटिंग एमबीएस होते हैं, उन्हें बॉक्स किया जाता है, ऐसे ही सोचो मार्केटिंग के बारे में। ChatGPT के बारे में नहीं सिखाया जाता, सोशल मीडिया के बारे में नहीं सिखाया जाता।
सही कह रहे हो आप।
I have notice that on an average बहुत कम एमबीए ग्रैड्स होते हैं जो एक्टिवली फोर सीज के बारे में सोच रहे हैं।
हम्म।
मोस्टली बॉक्स हो जाते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि प्रोफेशनल वर्ल्ड ऐसे ही काम करता है। And that's why the corporate world has so many negative narratives in India.
हम्म, हम्म।
जितने सारे गेस्ट uh, मिले मुझे Podcast पर, मैंने ये नोटिस किया कि सबसे खुश मंक्स होते हैं at the second level, creative professional, singers etcetera, film writers, actors नहीं, uh, और सबसे दुखी कॉर्पोरेट एम्प्लॉयज होते हैं, और उनकी गलती नहीं है, गलती है सिस्टम्स की।
हम्म। <laughs> जी। हम्म।
सुबह नौ बजे से लेकर शाम के आठ बजे तक आपको काम करवाते हैं। वहाँ का कल्चर स्मोकिंग ड्रिंकिंग ओरिएंटेड होता है, जहाँ स्मोक ब्रेक्स बहुत ऑफन होते हैं, आपकी हेल्थ बहुत लो हो जाती है, etcetera etcetera.
हम्म।
I feel bad for corporate India on an average. I am not talking about all of corporate India, I am sure exceptions हैं, पर जब एज अ प्रोफेशनल मैं कॉर्पोरेट से बात करता हूँ, लाइक मैं एक कॉर्पोरेट टॉक देने वाला हूँ सून, बहुत सारे कॉर्पोरेट टॉक्स दिए हैं।
या, या। हम्म, हम्म।
उस कॉर्पोरेट टॉक की प्लानिंग के लिए मैंने एक आधे घंटे की जूम कॉल करी कंपनी के एग्जीक्यूटिव्स के साथ, और उस जूम कॉल में क्या बात करी कि मैं उस कॉर्पोरेट टॉक में क्या बात करने वाला हूँ, और मैंने कहा कि मैं हेल्थ के ऊपर बात करूंगा, a half an hour call about this.
हम्म। <laughs> हम्म, हम्म।
और मैं बैठकर सोच रहा हूँ कि यार आपने तीस सालों के लिए इस कंपनी में काम किया, आपने एम बी एस किए, शायद आई आई एम से एम बी एस किए, ताकि आप पचास साल की उम्र में जाकर एक तीस साल के लड़के के साथ फिजिकल हेल्थ के बारे में बात कर सके for half an hour.
या, या। हम्म।
Like what is happening here.
या, या।
जितनी बड़ी एक कंपनी हो जाती है उतनी ज्यादा स्लो उनकी वर्किंग हो जाती है।
हम्म।
अभी जीपीटी के जमाने में बहुत सारे स्लो टीम मेंबर्स की जॉब्स चली जाएंगी।
100%।
जैसे I hate saying this, but बहुत सारे टेस्ट प्लेयर्स को आईपीएल में बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स नहीं मिले, और ये अब प्रोफेशनल दुनिया में होगा।
हाँ, सही बोला आपने। हम्म, हम्म।
ये जो भी आपने कहा मैं एक सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ।
नहीं, Exactly right.
Okay, now let's get to talking about the government again.
या।
चार Podcast किए स्मृति ईरानी के साथ, minister of women and child welfare plus former HRD minister, education minister, बहुत कुछ बात करी। Piyush Goyal, minister of industries and commerce, बड़े बड़े मैन्युफैक्चरिंग के business है, he is the minister of that.
हम्म, हम्म। या।
Jaishankar sir, external affairs, foreign affairs minister, जिन्होंने कहा कि please focus on exports guys, export करो ताकि देश अमीर हो जाए।
हम्म। या हम्म। वही कर रहे हैं हम।
Most important conversation was with R Chandrashekhar sir. उनके साथ जो कॉन्वर्सेशन करी, that is the one that was most impactful for me, क्योंकि उन्होंने कहा कि यार I hope, as in he hopes कि इंडिया एक गेमिंग entrepreneur का हब बन जाए।
हम्म।
और दूसरी इंडस्ट्री जिसे उन्होंने हाईलाइट किया, और ये पीयूष गोयल सर ने भी हाईलाइट किया, वो है सेमीकंडक्टर्स इंडस्ट्री।
हम्म।
सो मेरे अकॉर्डिंग जब यहाँ से कॉर्पोरेट वर्ल्ड से जॉब्स चले जाएंगे, शायद इन दो इंडस्ट्रीज में जॉब इंक्रीज होंगे फोर सीज की बदौलत: collaboration, creative thinking, critical thought and creativity.
हम्म। हम्म। हम्म।
दोनों इंडस्ट्रीज में आ, इन चारों की जरूरत है।
जी। हम्म हम्म हम्म।
अभी आपको जो भी कहना आप कहो,
So I think gaming industry की जो आपने बात बोली वो तो ऑब्वियसली सारा डेटा दिखाता है हमें क्या हो रहा है उसके अंदर।
पर गेमिंग entrepreneur हम्म।
हाँ मैं समझ गया, क्योंकि गेमिंग entrepreneur आसान है ना करना। अब जब से अनरियल इंजन और ऐसी टाइप की टेक्नोलॉजीज आई हैं, अपने गेम डेवलप करना भी कंपैरेटिवली ईजियर है, उस पर वीडियोस बनाना भी ईजी है। तो गेमिंग तो हम हर जगह ही देख रहे हैं, जो नए क्रिएटर्स हैं वो गेमिंग ही तो है, उनके नंबर्स भी ऐसे हैं जो सुन के भी लगता है how are they doing it. तो गेमिंग तो अपनी जगह है विच एवरीवन नोज। मेरे हिसाब से मैन्युफैक्चरिंग की जो बात है, semiconductor is part of smart manufacturing. कि एक तो होता था नॉर्मल मैन्युफैक्चरिंग कि भाई आटा बनाया, सॉल्ट बनाया, वो एक ज़माना था। अब बात हो रही है स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग की कि कैसे technology को लेके मैन्युफैक्चरिंग बनाए। इंडिया अभी तक, इंडिया का सबसे बड़ा एडवांटेज था यहाँ पे लोग थे काम करने के। अब जो अगली ग्रोथ की बात कर रहे हैं, जिन जिन मिनिस्टर्स की आपने बात की, वो कह रहे हैं कि इन लोगों को स्मार्ट वर्कर्स बनाते हैं, इन लोगों को स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग कराते हैं। और जहाँ पे सेमीकंडक्टर्स, अभी तक हमारा पूरा वर्ल्ड एक कंट्री पे डिपेंडेंट है सेमीकंडक्टर्स के लिए प्रीडोमिनेंटली, वो एक बेल्ट, वो Taiwan, China, that that whole belt, right.
ये कॉन्टेक्स्ट दीजिए यहाँ।
तो मतलब चाइना जो है यहाँ पे एनी फर्स्ट लेट्स सी कि सेमीकंडक्टर्स का यूज कहाँ पे आता है।
हम्म, क्या होते हैं सेमीकंडक्टर्स?
सो बेसिकली जो चिप्स होती हैं, जो चिप्स बेसिक मतलब जो इंटेल वगैरह इन कंपनीज की चिप्स होती हैं, इसमें सेमीकंडक्टर लगते हैं। Now any car you look at, आप कोई भी फ़ोन देख लीजिए, आप ये लाइट देख लीजिए, आप ये कैमरा देख लीजिए, हर जगह चिप्स लगी हुई हैं। बिकॉज ये कंप्यूटर की तरह कैसे वर्क करना है, कैसे मल्टीपल चीज़ों को लेके एक स्पेसिफाइड आउटकम देना है, वो चिप्स में डिजाइन होता है बड़े बड़े सिंपल तरीके से।
हम्म।
नाउ अभी तक because of manufacturing advantages, because of government policy push, because of labour, because of technology, China के अंदर नंबर वन था चाइना।
अब जब कोविड आया तो सबसे ज्यादा शॉर्टेज हुई चिप्स की। आपको याद होगा ऑक्सीमीटर जब उस सेकेंड वेव में सब लोग ढूंढ रहे थे, वो इसलिए नहीं मिल रहा था बिकॉज उसमें कुछ लोग कहते चिप्स भी लगती हैं, नहीं मिल रहा। मतलब चाइना से सबको डिपेंडेंस थी, सबने रियलाइज किया ग्लोबली कि भाई एक कंट्री पे तो डिपेंडेंट होंगे तो प्रॉब्लम में आ जाएंगे।
हम्म।
नाउ चाइना का रिप्लेसमेंट क्या है? कोई ऐसी कंट्री जहां पे लोग हों, कोई ऐसी कंट्री जहां पे जो गवर्नमेंट हो वो अग्रेसिव हो, कोई ऐसी कंट्री जहां पे technology समझने वाले लोग हों। अब आप बताओ, ये तीन चीजें मैंने आपको बोली, कौन सी कंट्री आपके दिमाग में आती है?
Um, हवाई नहीं, सॉरी सॉरी, भारत, मेरा भारत महान, बोलो।
<laughs> सो, आपका जो भारत महान है, इसको सब लोगों ने महान माना, अक्रॉस द वर्ल्ड समझ आया कि यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी है।
हम्म।
नाउ इसको देख के हमारी गवर्नमेंट ने भी बहुत पुश किया, इंसेंटिव्स दिए, काफी पार्टनरशिप्स हो रही हैं। और अब सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में अगर सब कुछ प्लान के हिसाब से हो जाए, जो अगेन ये लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं, आसान नहीं है, बिकॉज इसमें बहुत मेजर technology एंगल इन्वॉल्व है जो कसम से मेरे को भी ढंग से समझ नहीं आता। अगर ये लोग कर लेते हैं उसे क्रैक, देन आप समझ सकते हो कि आने वाले 20-25 साल हमारे देश में इतनी नौकरियां बनने वाली हैं सेमीकंडक्टर इंजीनियरिंग इंडस्ट्री में कि कई नौकरियां जो आईटी सर्विसेज से जाएंगी वो यहाँ आ जाएंगी, बिकॉज वो भी एक सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का कॉम्बिनेशन होंगी।
कोशिश कीजिए टू एक्सप्लेन वो technology जो आपने कहा मुश्किल technology है, बेसिक थोड़ा तो लॉजिक बता दीजिए क्या होता है उसमें।
हम्म, हम्म। सो अगर हम समझे एक सेमीकंडक्टर को, राइट, अगर वी ट्राई टू अंडरस्टैंड, थोड़ा डीप जाएं तो इसमें दो या तीन चीजों का कॉम्बिनेशन होता है। एक तो होता है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। अब मैं डीप नहीं जाऊंगा तो मेरी खुद की भी समझ इतनी ग्रेट नहीं है इस पर, जो मेरे एक्सपर्ट्स हैं हमारी टीम में उन्होंने जो मुझे समझाया मैं उस तरीके से बात कर रहा हूँ।
श्योर।
तो एक तो होगा आपके इलेक्ट्रिकल, दूसरा होगा आपके सॉफ्टवेयर। दो तरीके से मैं देखता हूँ, सॉफ्टवेयर और इलेक्ट्रिकल। नाउ सॉफ्टवेयर और इलेक्ट्रिकल साइलोज में अलग अलग लोगों को आते हैं, सॉफ्टवेयर इंजीनियर को आता है, इलेक्ट्रिकल वाले को इलेक्ट्रिक के बारे में आता है, मिला के नहीं आता लोगों को। तो जो नई नौकरियां होंगी, एक, एक अमेलगमेशन होगा, एक मिक्सचर होगा दोनों किस्म की नौकरियों का मिला के। अगेन एक बहुत ब्रॉड लेवल पे मैंने बात बोली है,
पर इंजीनियर्स की खासियत ये होती है कि वो कोई भी सब्जेक्ट समझ लेते हैं।
वो मैथमेटिक्स में बहुत स्ट्रांग होते हैं ना, तुम
हम्म। इ- इसलिए इतने सारे मीडिया प्रोफेशनल्स भी इंजीनियर्स होते हैं, कोई भी सब्जेक्ट को पिकअप कर सकते।
हाँ लॉजिक पकड़ लेते हैं।
हम्म।
तो आई थिंक, uh, जैसा आपने मेरे से पूछा कि about the industries, gaming obviously हम सब जानते हैं क्या हो रहा है, डेटा दिखा रहा है हमें। क्या इंडिया होगा the only future of gaming? I don't think so. India will be one of the many, मतलब बहुत देश बड़े बड़े बनेंगे इसके अंदर, इंडिया भी एक होगा उसमें, बिकॉज और कंट्रीज में ना आप देखोगे प्रेवलेंस ज्यादा है, and it is to do with economic, uh, strength.
हम्म।
मतलब जो, जो आपका मिडिल क्लास है, जो आपके एक्चुअल कंज्यूमर है, जो बच्चे हैं, उनके घर वालों के पास कितना पैसा है, वो गेमिंग में बहुत कोरिलेशन दिखता है उसका। तो कंपेयर टू और कंट्रीज इंडिया में इतना ज्यादा नहीं है, अभी बढ़ रहा है।
ओके।
तो इंडिया भी एक वन ऑफ द बहुत कंट्रीज में आएगा जो गेमिंग में बहुत आगे होगी। बट सेमीकंडक्टर स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग, बिकॉज जो मैंने आपको एडवांटेजेस बताई देश की, एक हमारा टैलेंट, एक हमारा गवर्नमेंट का स्ट्रॉन्ग पुश, एक हमारा technology के प्रति फोकस जो ये 20-30 साल से है। मुझे लगता है कि स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग, सेमीकंडक्टर्स, यहाँ पे हमारी, हमारा कंट्री बहुत बहुत मतलब हो सकता है नंबर वन बन जाए आने वाले।
ओके दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो डेफिनेटली हमारी प्लेलिस्ट देख लीजिए, ऐसे ही वीडियोस आपको वहां भी मिलेंगे और डेफिनेटली TRS Clips Hindi को सब्सक्राइब कीजिए।